लॉक्डाउन में घर से बाहर निकले सुनील ग्रोवर, पड़े फुलिस के दंदे प्रोना वारस के संक्रवन को शिमित करने के लिए ब्रधान मंत्री नरेंज्र मोधी द्वारा देश भर में लॉक्डाउन घोशित किया गया है इस लॉक्डाउन के दोरान सभी अपने घरों में रहने को मजबूर है वहीं पिये मोधीन ने साफ कहा इसे एक तरह से कर्फ्यू भी समझे पुलिस बहुत शक्त है और बाहर निकलने पर लोगों की जमकर पिटाई कर रही है लोग घरों में रहकर अलग अलग तरह से अपना वक्त काटने के लिए मजबूर है इस दोरान सोशल मेडिया पर लॉक्डाउन से जुड़े मिम्स भी खूब वारल हो रहा है इस बीच स्टार कॉमेडियन सुनील ग्रोवर का भी एक मीम खूब वारल हो रहा है ये मीम सुनील ग्रोवर ने खुद अपने इंस्ट्रागेम अकाउंट पर शेयर किया है मीम को शेयर करते हुए सुनील ग्रोवर ने लिखा हाँ हाँ भगवान के लिए अपने घरों में रहो मीम में सुनील ग्रोवर ने दिखाने की कोशिश की है कि कैसे घर से निकलने पर पुलिश पकड़ ले रही है और पिटाई कर रही है सुनील ने अपने फिल्म के दो सीन्स को मिलाकर ये मीम बनाया है इस मिम को 1.5 लाग से ज्यादा लोगों ने लाइक और शेयर किया है मालूम हो कि इस लॉकडाउन के दौरान तक्रीबन सभी स्टार्स ने अपने फैंस से घरों में रहने की और बहुत जरूरी नहीं होने पर बाहर आने की अपील की है भारत में क्रोना संक्रमित के संख्या लागतार बढ़ती जा रही है देश में लागतार कदम उठाने के बावजुद संक्रमितों की संख्या 600 से पार है इसके अलावा महरास्टर में सबसे ज्यादा मरीज सामने आया है बता दे कि क्रोना मारस के साथ इस जंग में पूरे देश को नुक्षान जहिलना पड़ रहा है हाला कि पेम मोदी ने रास्टर के नाम संबोधन में साफ कहा कि यदि ये 21 दिन देश को बंद नहीं किया गया तो भारत 20 सार पीछे चला जाएगा